So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के आने की 9 December के important current affairs को तो इस प्रेशन में आपसे पूछे रहे हैं अभी हाली में अंतरराश्टर नागरे को ड़ियन दिवस ये कब मनाया गया? तो अंसर होगा 7 December को तो हर साल 7 December को International Civil Aviation Day के रूप में मनाया जाता है और इस बार की theme क्या है? वेश्विक विमानन विकास के लिए उन्नत नवाचार अचा 7 December कोई क्यों मनाते हैं? क्योंकि 7 December 1944 को अंतरराश्टर नागरिक उड़ियन संगठन की स्तापना होती है और अंतरराश्टर नागरिक उड़ियन संगठन इसका हेड़िकोर्टर कहाँ पर है? मौन्ट्रियाल कैनेडा में हैं और इसमें सदस्य देश है 193 भारत भी इसका सदस्य है वेशे 7 December को नोट करना सशश्टर सेना जंडा दिवस Armed Force Flag Day के रूप में भी मनाया जाता है अचा एक Current Affairs का प्रशन में आपसे पूछता हूँ आप मुझे बताओ कि भारत किस वर्ष से अंतरराश्टर नागरिक उड़ियन संगठन के जलवायू कारवाई में शामिल होगा तो अगर आपको याद है तो अच्छी बात है नई याद तो मैं इसका उत्तर बजाता हूँ आंसर होगा 2027 से और आप जानते हो नागरिक उड़ियन महानिदेशाले के महानिदेशक डारेक्टर जनरल कौन है यानि कि डारेक्टरेट जनरल अफ सिविल एवियेशन तो आंसर होगा विक्रम देव दत हैं इसी साल नई बने थे ये अच्छे इंपोर्टेंट डे वाला गिश्यन है चलो इस महिने के सारे इंपोर्टेंट डेस को हम रिवाइस करते हैं एक देसंबर को आपको यादे हमने वर्ल्ड एड से डे के रूप में मनाया था दो देसंबर को तीन दे मनाया हमने राष्टर प्रदूषन नियंत्रन दिवस विश्व कंप्यूटर साक्शार्त दिवस और अंतर राष्टर गुलामी उनमुलन दिवस तीन देसंबर को अंतरराष्टर दिव्यांगचन दिवस था, चार देसंबर को भारते नोसेना दिवस, पांच देसंबर को वर्ल्ड सोईल डे की रुप में मनाया और अंतरराष्टर स्वम सेवक दिवस भी था, International Volunteers Day और अभी ये साथ देसंबर को अंतरराष्टर नागरे को डियन दिवस और शशश्टर सेना जंटा दिवस की रुप में मनाया, तो ये देसंबर के इंपोर्टेंट डेज इनको ध्यान रखना अगला प्रशन दिखते हैं, चलिए फिर बताइए, अभी हाली में टाइम मैगज इनने अरजेंटेना के जो फुटबॉल प्लेयर हैं, लियोनल मैसी, इनको दोजा तेविस के लिए एथलीट आप दे इयर चुना है, और आपको याद हो तो फीफा मेंस वर्ल्ड कप 2022, जिसका 22 वा संसकरन था, कतर में खेला गया था, जिसका शुबंकर यानि की मैसकोर था लाइब, इसको अरजेंटेना ने जीता था, फ्रांस को राकर के, और यहां पे अरजेंटेना की कप्तान रहे, लियोनल मैसी, और इसके लिए ने गोल्डन बॉल अवर्ड भी मिला था, उसके अलवा अगर आपको याद हो, तो लियोनल मैसी, इन्होंने लॉरियस वर्ल्ड Sportsman of the Year 2023, और Team of the Year Award 2023 का खिताब भी जीता, तो इन सब कारण से, अभी लियोनल मैसी न्यूज में थे, और Time Magazine के अगर बात करोगे, तो आपने अभी पढ़ा होगा, कि इसने 2023 के लिए Person of the Year किसे चुना, तो आंसर होगा Taylor Swift को, Time Magazine ये अमेरिकी सापताहिक समाचार पत्रिका है, और इसके सापना होती है, 1923 में, तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, बढ़ते आगे, फिर बताओ, अभी हाली में नए भारत का समावेद नामक पुस्तक का नावरन किस ने किया, तो आंसर होगा, रामनात कोविंद ने, कौन है ये, ये हमारे पूर्वर रा इसके यहाँ पे कुछ बुक्स में आपको रिवाइस कर रहा हूँगा, इन सभी का सम्मंद परदान मंतरी नरेंदर मूदी से है, अभी नरेंदर मूदी के जीवन पर एक बुक आई थी, इसका नाम है करमो दै ग्रंत, इसको लौंच किया था अमित शाने, जो हमारे ग्रह म इसको लिखा था, इसको लिखा था, वैसे नरेंदर मूदी जी ने भी कुछ बुके लिखी है, जिसमें से सबसे इंपोर्टेंट बूक है, एकजाम वौरियर, इसको लिखा था, खुद नरेंद्र मूदी ने लिखा है, अचा वैसे बुक वाला प्रश्ण है, तो 2023 की कुछ important books में आपको revise करूँगा यहाँ पे, जैसे कि सल्मान रुजदी, अभी इनकी latest book आये थी विक्टरिसिटी, अचा आप मुझे comment box में लिख करके बताओ थो, अभी इनको एक award मिला थ पी जियोती मनी, इंडियाज स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस गांधियन एरा नाम की बुक लिखी, और ये कौन है, ये मद्रा साइकोट के पूरू नयादीश है, सज्जन सिंग यादव, इंडियाज वैक्सीन ग्रोथ नाम की बुक लिखी, डिसको हमारे जो हेल्थ मिन इस तरे मंसुक मांडविया उन्होंने लॉंच किया, अगला है के एम चंदरशेखर, एस गुड़ आज माई वर्ड नाम से बुक लिखी, रचना बिष्टरावत, विपिन दा मैन बिहाइंड यूनिफॉर्म नाम से बुक लिखी, विपिन रावत जी के उपर, अनुराग अमेटर ऑफ दा हाट नाम से बुक लिखी, और श्रिमंत कोकाटे छत्रपति शिवाजी महाराद नाम से बुक लिखी, ये प्रसिद्व मराथी लेका के और ये इनकी पहली अंगरी जी पुस्तिका है, बाकि नंदिनी दास, कोटिंग इंडिया, इंगलेंड, मुगल इंडि अगला परशन देखते हैं, फिर बताइए, अभी हाले में विश्व का सबसे बड़ा नुक्लियर फ्यूजियन रियक्टर ये किसने बनाया, तो आंसर होगा जापान और यूरोपेन यूनियन ने, तो अभी विश्व का सबसे बड़ा और एडवान्स नूक्लियर फ्यूज जिसका नाम है JT60SA, इसे जापान और यूरोपेन यूनियन ने मिलकर के तयार किया है, और अभी इसे एक देसंबर से जापान के इबाराकी प्रांत में शुरू किया गया है, इस नूक्लियर रियक्टर में हाइड्रोजन का फ्यूजन करके हीलियम बनाया जाएगा, जिसके वज़े से हीट और लाइट के रूप में एनरजी उत्पन होगी, अच्छा जब भी आप लोग नूक्लियर की बात करते हो, तो दो शब्द आपने जरूर सुन होंगे, एक है नूक्लियर फ्यूजन, ये नाभी के सनलेयन की प्रक्रिया है, और एक है नूक्लियन फिजन, य थोड़ा सा मैं आपको इनके बारे में बताऊं, तो अगर फ्यूजन की हैं बात करते हैं, तो ये दो या दो से अधिक परमानू केंदरकों, यानि कि एटोमिक नूक्लिया के मिलने की नाभी की प्रक्रिया है, जिससे बड़े तत्वों का निर्मान होता है, और इस प्रक्र प्रक्रिया में energy release होती है, इसका सबसे अच्छा और सबसे बहतरीन example है सूर्य का, वहीं अगर फ्यूजन की बात करते हैं, इसमें भारी नाभिक पर कम उर्जा वाले neutron की बोचार की जाती है, जिससे भारी नाभिक छोटे छोटे नाभिक में विभाजिच हो जाते हैं, और इससे उर्जा उत्पन होती है, और वर्तमार में nuclear plant में इसी प्रक्रिया का use करके हम उर्जा उत्पन करते हैं, जिससे electricity हमें मिलती है, अच्छा यहाँ पर पर्मानू से सम्मंदित में कुछ और भी current affairs के प्रश्न आपको revise करा हूँगा, क्योंकि पर्मानू शब्द आपने क कहीं बार न्यूज में पड़ा होगा, अब कहां कहां पर न्यूज में पड़ा है, वो मैं आपको revise कराने वाला हूँ, तो बिल्कुल ध्यान से सुनना आप, एक आपको याद होगा उत्तर भारत का पहला nuclear power plant ये का पर बनाए, हर्याना के फतेहाबाद जिले की गोरकपुर गाउं में, और अगर पूछे न, न्यूकलियर power plant शुरू करने वाला पहला अरब देश, तो युनेटेड अरब अमिराथ है, अच्छे ये बताओ, भारत का पहला सुदेशी पर्माणू रियेक्टर का संचालन ये गांपे शुरू हुआ था, गुजरात में, अगर पूछ पाकिस्तान के पर्माणू बंब जनक का निदन हो गया, नाम बताओ, डॉक्टर अब्दुल कादिर खान, और भारत की पहली पर्माणू पंडुब्बी का नाम क्या है, आइनेस अरिहंत है, और भारत का पहला पर्माणू मिसाइल ट्रेकिंग जहाज का नाम है, आइनेस ध इंटर कॉंटेनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का परिक्षन किया था, जिसका नाम है RS-28 समराट, उसके अलावा पर्माणू परिक्षन के खिलाफ अंतर राश्टर दिवस मनाया जाता है, 29 अगस्त को, और एक अंतर राश्टर पर्माणू हत्यार उन्मूलन दिवस भी होता ह अगेंस्ट नुकलियर टेस्ट, 26 सेप्टेंबर को होता है, और अगर आपसे पूछें कि भारत ने अपना जो पहला पर्माणू परिक्षन लॉंच किया था, कब 1974 में इसका नाम है Smiling गुद्धा, और दूसरा वारा पर्माणू परिक्षन ये 1998 में किया था, जिसका नाम द पाउर प्लांट है जो आपको महराश्टर में मिलेगा, आचा भारत में परमाणू उर्जा के संस्थापक किने का आ जाता है, डॉक्टर होमी जहांगीर बाबा को, आप जानते हो, इनके नाम पे ही भाबाणू अनुसंधान केंद्र, जिसे आप बार्क कहते हो, उसकी स्ता अपना इन्होंने की थी डॉक्टर होमी जे भावा ने, कहांपे ट्रमबे मुंबई में, और भारत में कुछ इंपोर्टेन नुकलियर पाउर प्लांट का मैं आपको रिविजन करवाऊं, नारोरा नुकलियर पाउर प्लांट युक्तर प्रदेश में है, काकरापार नुकल और तमिल नार्डो में कल पक्कम नुकलियर पाउर प्लांट है, खुडन कुलन नुकलियर पाउर प्लांट भी आपको तमिल नार्डो में मिलेगा. अचा भारत के पर्माणू उर्जा विभाग के अभी चेर्मेन बनेतेखोन अजीत कुमार मोहनती और विश्व की सबसे उची पर्माणू सुविधा यानि कि प्रयोक्षाला ये कापिस्तापित की गई बोलिविया में इसको रश्या की एक न्यूकलियर पावर कमपनी उससे ने तयार किया है तो लगबग मैंने 15 से 16 करंट अफेर्स के प्रश्ण आपको यहां पे रिवाइस करा है और इसकी खास बात किया इन सभी प्रश्णों का सम्मंद कहीं न कहीं नूकलियर से है परमाणू से और ये सारे प्रश्ण आपने करंट अफेर्स में पड़े थे जि वीडियो को लाइक जरूर करा करें बागी देखो आपकी प्रैक्टिस के लिए इनका कुज बना कर मैं अलग से तयार करता हूँ आपकी क्रिक एक्जाम एप्लिकेशन पर जहां पर जाके आप इनकी टेस्ट लगाएं क्विज लगाएं ताकि आपकी अच्छे से प्रैक्ट श्रिवास्तव को तो भारते रिल्वे यातायाद सिवा यानि कि इंडियन रिल्वे ट्राफिक सर्विस अधिकारी हैं ये और अभी वेगन से सामान लूड करने उसे उतारने और मालगाडी परीचालन में समय बचाने के लिए इस्तमाल की जाने वाली कन्वेयर बेल्ट के अविशकार के लिए उन्हें ये अति विशिष्टर रेल सिवा पुरुसकार मिला है ये जो अति विशिष्टर रेल सिवा पुरुसकार है ये भारते रिल्वे का सर्वोच्य पुरुसकार है जो भी दिया गया है प्रशश्ती श्रिवास्तव को नाम इंपॉर्डेंट है व उनका नाम भी important है बागे नंदिनी दास का नाम जानते हूं भारते मुल की लेखी का हैं जिनको अभी दोजा तेविस का British Academy पुस्तक पुरुसकार मिला स्वातिन आयक दोजा तेविस के लिए Norman E. Barlog Field Award मिला और रामचंदर गुहा इनकी पुस्तक Rebels Against the Raj ने जीता है दोजा तेविस के लिए Elizabeth Longford पुरुसकार अच्छा यहाँ पे कुछ important awards मैं आपको revise कराऊं तो आपको याद होगा भी अंतरराश्टर मातर भाष्य पुरुसकार मिला था डॉक्टर महिंद्र कुमार मिश्रा को दोजा तेविस का मारकोनी पुरुसकार जिसे दूर संचार का नोबल पुरुसकार का जाता यह मिला था हारी बाल करश्नन को दोजा तेविस का पृत्सकर पुरुसकार मिला सर डेविड एलन चिपर फिल्ड को 32 वाव्यास सम्मान 2022 के लिए मिला 2023 जीता जॉर्जी गॉस्पो डिनोव ने बुल्गेरिया के लेखके और इनका उपन्यास का नाम है टाइम शेल्टर लोकमान्य तिलक पुरुसकार जीता नरींद्र मूदी ने तो रेमन मैक्से से पुरुसकार 2023 की भारते ने जीता रवी कंदन ने अभी गवर्नर ऑफ दे एर दोजा तेविश चुना गया हमारे जो आर्बिया के गवर्नर शक्तिकान दास को और वनने जीव संगरक्षन पुरुसकार दोजा तेविश मिला था आलिया मीर को ये जमू कश्मीर की है तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अवर्ट से अभी दो जाते विश में हमने पढ़े थे इनको ध्यान में रखना बढ़ते आगे फिर बताईए अभी हाली में किस राज्ये ने Best Sustainable Wildlife Tourism State के लिए Sanctuary Asia Award जीता है तो आंसर होगा मद्यपरदेश ने तो अभी हाली में मद्यपरदेश को Best Sustainable Wildlife Tourism State के लिए Sanctuary Asia Award से सम्मानित किया गया तो मद्यपरदेश को भारत में उसके प्रकरती परियटन उद्द्यूग और जिम्मेदार परियटन में लगातार परदशन के लिए ये सम्मान मिला है वैसे आप जानते हो मद्यपरदेश को Tiger State भी कहा जाता है और वरतमान में अगर बात करें डेटा में तो यहाँ पर कितने Tiger है अभी जो नया Tiger रिपोर्ट आयता उसके नुसार 785 Tiger है यहाँ पर वैसे टोटल यहाँ पर 12 National Park है 24 Wildlife Centuries है और 3 Biosphere Reserves है Kuno National Park काफी News में रहा है यह भी आपको मद्यपरदेश में मिलेगा News में क्यों रहा? क्योंकि यहाँ पर अभी चीते ला करके छोड़े गए थे वैसे बात मद्यपरदेश की है तो यह रा मैप में MP तो MP की Capital बोपाल है भारत का पहला E-West Clinic आपको यहीं पर मिलेगा बाकी अभी यहाँ पर चुना हुए थे देखते मुख्य मंत्री कौन बनते है क्योंकि BJP की सरकार ही है और गवर्नर की बात करें तो मंगु भाई छगन भाई पटेले अभी आपको बेसे याद होगा कि क्वालियर इसे भारत का तीसरा संगीत का शहर चुना गया क्योंकि इससे पहले दो बन चुके हैं वारणासी और चेन नई और ये याद रखना कि भारत का भी पहला साहित्य का शहर कौन सा बना केरल का कोजी कोड बना है और ISO Certificate पाने वाला देश का पहला महिला पुलिस थाना ये बोपाल में है अभी मद्यप्रदेश सरकार ने मुख्यमंतरी क्रशक मित्र योजना शुरू की थी लाडली लक्ष्मी योजना यहीं की है एक मुख्यमंतरी लाडली बहना आवास योजना भी यहां पे शुरू हुई लाडली बहना योजना तो आपको पताईए और इसमें जो राशी दी जाती है उसे हजार रुपे से बढ़ा के साड़े बारा सो रुपे कर दिया गया अभी यहीं पे मद्यप्रदेश के उमकार रिश्वर में आदी शंकरा चार्रे जी की परतिमा का भी अनवरन किया गया था जिनकी उचाई है 108 फीट और इस परतिमा इस स्टेचू का नाम रखा है समानता की परतिमा स्टेचू अफ वननेस अच्छा देश का पहला सोर शहर ये बना है साची और भारत का पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर जीला ये मद्यपरदेश का मंडला जीला बना था उसके अलावा याद रखना देश का पहला यूनिटी मॉल ये किस राज्य में बनाया जाएगा मद्यपरदेश के उज्जेन में और राष्टरपती जो हमारी द्रौपती मुर्मुजी है अभी उन्होंने भोपाल में उतकर्ष और उनमेशा उत्सव को शुरू किया था अभी मद्यपरदेश ने यूनाइटेड नेशन पॉपलेशन फंड की हेल्प से जस्ट आस्क नाम से AI चेटबॉट भी लॉंस किया था भारत का पहला जियोलोजिकल पार्क बनेगा मद्यपरदेश के जबलपुर में और प्रधान मंतरी नरेंद्र मूदी ने बताओ किस राज्य से राष्टर सिकल सेल एनिमिया उनमूलन मिशन को शुरू किया था तो मद्यपरदेश से मद्यपरदेश के शहडूल से और अगर पूछे ना कि जो सिकल सेल एनिमिया का उनमूलन का उसे खतम करने का लक्षय हमारा कपका है तो 2047 का है यह important data है ध्यान में रखना और मद्यपरदेश से सम्मंदित की प्रश्ण में आपको बताएं current affairs के यह भी सारे important है इनको भी ध्यान में रखना बढ़ते आगे चलिए फिर बताएं अभी हाली में COP28 में किस भाड़ते यूनिवर्सिटी ने प्रतिष्ठित Green University Awards जीता तो अंसर होगा IIT मंडी आपको तो बताएं भी 2023 में COP28 का योजन यह कापे किया गया United Arab Amirat के दुबई में और अभी यहीं पर IIT मंडी को Green University Awards से सम्मानित किया गया तो देखो पूरे विश्व में ऐसी यूनिवर्सिटी जो Green House गेसों के उत्सरजन को कम करने का प्रयास कर रही है तो ऐसी यूनिवर्सिटी इसको हर साल Green University Awards से सम्मानित किया जाता है तो इस बार किया गया IIT मंडी को वैसे IIT मंडी का लक्षे है आने वाले 10 सालों में Green House गेसों के उत्सरजन को कम करना और सुन्य कार्बन उत्सरजन निती पर कार्य करना तो एक लाइन में याद रखना कि कोप 28 बैठक में IIT मंडी को Green University Awards से अभी सम्मानित किया गया को याद आएगा कि इसने अभी भारत के बाहर अपना पहला परीसर स्थापित किया कहाँ पे तंजानिया के जांजी बार शहर में और IIT मदरास यहाँ पे एक उत्सो महत्सो मनाया गया था जिसका नाम है सारंग 2023 और IIT मदरास ने वहाटन QS Re-Imagine Education Award भी जीता था इसे सिक्षा का ऑस्कर कहा जाता है और IIT मदरास इसने सुदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम को डेवलप्ड किया था जिसका नाम है भरोस या इसकी फुलफोम हो जाताई भारत ऑपरेटिंग सिस्टम और IIT हैदरबाद इसने विकलां अभी हाली में जैपुर वेक्स म्यूजियम में बियार अमबेडकर जी की मोम की परतिमा का अनवरन किया गया उसकी हाइट कितनी है तो अंसरों का 5 फुट 11 इंच तो अभी 6 देसंबर को बाबा साहब अमबेडकर जी के निधन की स्मृति में उनकी याद में महापरी दिवस के रुप में मनाया जाता है तो उसी दिन अभी राजास्तान के जैपुर वेक्स म्यूजियम जो की है नाहर गड किले में वहाँ पे इनकी मोम की परतिमा का अनावरन किया गया उसे लांच किया गया इसकी हाइट है 5 फुट 11 इंच और इस परतिमा इस स्टेचू का वजन है 38 किलोग्राम और आपको याद आएगा अभी कुछ दिन पहले ही हमने पड़ा था कि यहीं पे विराट कोहली की मोम की परतिमा भी लगाई गई थी अचा वैसे बियार अमबेडिकर जी से सम्मंदित कुछ और भी स्टेचू आपने पड़े हैं जैसे कि अगर तेलंगना के हैदराबाद में अमबेडिकर जी की परतिमा का अनावरन किया गया था वहाँ पे उसकी हाइट है 125 फूट हुसेन सागर जील के किनारे उसे इस्तापित किया गया था और उसके वास्तुकार है रामवी सुतार और उनके बेटे अनिल राम सुतार और वैसे महरा ये पॉइंट भी ध्यान में रखना अगला प्रशन देखते हैं चलिए फिर बताइए अभी हाली में 35 जिमी जॉज फाउंडिशन अवर्ड ये किसे मिला है तो आंसर होगा मुरली शिरिशंकर को तो लॉंग जमपर है ये मुरली शिरिशंकर और इनको केरल की सरुश्रिष शिरिशंकर की बात करें तो अभी इनोंने Commonwealth Games और Asian Games में Long Jumping Event में Silver Medal जीता था और इस अवर्ड की बात करें तो इस अवर्ड का नाम भारत के भूत्पूर्व वॉलिबॉल प्लेयर जिमी जॉज के नाम पर रखा गया है और आपको बता दू जिमी जॉज ये अर्जुन अवर पाने वाले पहले वॉलिबॉल प्लेयर थे तो ये प्रशन आपको ध्यान रखना है बाकी शीतल देवी का नाम आपको जरूर याद होगा इनों सरुष्रेष्ट युवा एथलीट का पुरुसकार भी मिला था तो इनका नाम न्यूज में भी था तो ये दोनों नाम याद अगला प्रशन देखते हैं फर बजाइए अभी हाली में Max Life Insurance के अद्यक्ष के रूप में किसे चुना गया तो अनसर गईर राजिवा अननन्द को तो Max Life Insurance के नए अद्यक्ष के रूप में भी राजिवा अननन्द को चुना गया है उन्होंने किनका अष्थान लिया अनल जी सिंग का देखो मैक्स लाइफ इंशॉरेंस बात करें ये एक्सिस बैंक और मैक्स गुरुप की सबसिडरी कंपनी है जिसके स्टापना होती है सन 2000 में नई दिल्ली में इसका मुख्याले है और अभी नय अद्यक्ष बन गए राजिवानन्द बाकी हितेश कुमारेश मकवाना भारत के महा सर्वेक्षक सर्वेर चनरल आफ इंडिया बने थे हीरालाल सामरिया मुख्य सूचना आयुक चीफ इनफॉर्मेशन कमिशनर बने तो अमोल मजूमदार अभी महिला किर्केट टीम के मुख्य कोच ये बने थे तो ये नाम भी इंपोर्टेंट है निउस में थे और ये था आज का आपका Current Affairs का सेशन एक बात फिर से आपको याद दिला रहा हूँ वीडियो अभी तक आपने लाइक निकला तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और सबसे जरूर ही अपने दोस्तों के साथ में इसको शेयर जरूर करना प्लीज चलो अभी कल के Current Affairs का हम क्विक रिविजन करते हैं और सेशन एंग करते हैं तो देखो पहला प्रशने बूचा था कि युनेसको की अमूर्त सांसकरतिक विरासत सुची में किसे शामिल किया गया गर्बान रत्य को जेबा एन एक्सिरेंटल सुपर हीरो बुक को लिखा है हुमा कुरेशी Time Magazine का Person of the Year चुना गया Taylor Swift को मिजोरम के नए CM बने लाल दूहूमा और अभी देसंबर में भारत में पहली बार पुरुष क्लब वॉलिवल विश्व चेंपिन्शिप दोजा तेविस कायोजन काम पे किया गया बंगलूरू किसने Artificial Intelligence Neural Network Gemini AI को लॉंच किया गूगल ने और कि भारते मूल के व्यक्ति को BBC British Broadcasting Corporation का अध्यक्ष न्यूक्ट किया गया तो समीर शाह बाकी National Crime Record Bureau के अनुसार भारत का सबसे सुरक्षित शहर कौन सा है कौलकता है SNP Global Market Intelligence की 2022 की बीमार रिपोर्ट में LIC विश्व स्थरबर कौन से स्थान पर है चौते स्थान पर जूनियर विश्व मुक्यबाजी चेंप्रेंशिप दोजा तेविस में भारत ने कुल कितने पदक जीते 17 तो अभी कल का हमवर्ग प्रश्ण भी देखते हैं और फिर सेशन एंड करते हैं तो कल की वीडियो में आपसे बूचा था कि नाटो का 31 हुआ सदस से देश कौन सा बनात आंसर का फिनलेंड आप सभी ने प्रश्ण का बिल्कुल से उतर दिया आप ये राज का आपका हमवर्ग प्रश्ण